प्रिय बच्चों, आपका स्वागत है। आज हम लोग हमारी वर्कशीट जो दी गई है संस्कृत की, आज हम उसको करने वाले हैं। और आज हम लोग जो वर्कशीट करने वाले हैं वह पाठ्य पुस्तक का विवरण में कक्षा सात नवम पाठा मतलब कि नौ पाठ ग्राम जीवनम मतलब ग्राम के जीवन के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और उससे संबंधित जो भी वर्कशीट है उसको हम लोग हल करेंगे। ये वर्कशीट हमारे पेज नंबर एक सौ उनचालीस से लेकर एक सौ छियालीस एक सौ तिरालीस तक की की है लगभग। हम उसे कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। तो प्रिय बच्चों, आप अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। सभी प्रकार की वर्कशीट जो भी आई हैं आपकी लर्न लर्निंग आउटकम्स आधारित गेप सामग्री, उनकी सभी की वर्कशीट हमने कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ बना लिया है। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इसके पहले हमने एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का भी कंप्लीट सॉल्यूशन कर लिया है। तो प्रिय बच्चों, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज की वर्कशीट हमारी है संस्कृत की और आज हम लोग एक ग्राम के बारे में जानेंगे। यहाँ पर हमको ग्राम के बारे में एक डायग्राम दिया गया है। इस डायग्राम के अनुसार यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, एतत् चित्रम ग्रामम ग्रामस्य अस्ति, एतत् चित्रम ग्रामस्य अस्ति। इस चित्र में एक ग्राम है। ग्रामम परितः वृक्षाणि सन्ति। ग्राम के परितः मतलब कि चारों ओर क्या है, ग्राम के चारों ओर वृक्ष लगे हुए हैं। ग्रामे कृषकाः सन्ति, ग्राम में एक कृषक है। ते सौ कार्याणि कुर्वन्ति, वे स्वयं अपने काम करते हैं। ग्रामे पशुआ भवति, ग्राम में पशु होते हैं। कृषकाः कृषि कारम कार्याणि कुर्वन्ति। यहाँ पर देखिए छठवें नंबर का पॉइंट क्या कह रहा है, कृषकाः कृषि कार्याणि कुर्वन्ति, जो कृषक हैं वह कृषि के कार्य करते हैं। ते क्षेत्रे परिश्रम कुर्वन्ति, वे अपने क्षेत्र में या अपने खेतों में बहुत ज़्यादा ही कार्य करते हैं, परिश्रम करते हैं। ये सभी हम जो डायग्राम आपको ऊपर दे दिया गया था ना, ये जो डायग्राम है इसी के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको डायग्राम में दिख रहा होगा ये कृषक है, ये यहाँ पर आपको बैल भी दिख रहे हैं, ये आपको वृक्ष दिख रहे हैं, यहाँ पर घर दिख रहे हैं, ये लोगों के खेत दिख रहे हैं, खेतों में लोग काम कर रहे हैं वो दिख रहा है आपको। ये देखिए धेनु गाय गौ माता दिख रही है आपको। ये देखिए एक कृषक जो है खेत में काम कर रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पर जो पॉइंट दिए गए हैं हम उसी का अनुवाद करते हुए पढ़ रहे हैं। यहाँ पर देखिए हमने अभी देखा कि धेनु दुग्धम ददाति, धेनु दुग्ध देती या दूध देती है, ये अभी हमने पढ़ा। ग्रामस्य वायु शुद्धम भवति, ग्राम की वायु जो है बहुत शुद्ध होती है। ग्रामे बलिवर्धा कृषि कार्येषु सहायका भवति, मतलब ग्राम में जो लोग हैं वह बैलों का जो उपयोग है वह कृषि के कार्यों में सहायता के लिए करते हैं। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए एक डायग्राम आपको और दिख रहा होगा। यहाँ पर यहाँ पर देखिए चित्र एक प्राकृतिक दृश्यम अस्ति, चित्र में एक प्राकृतिक दृश्य है। यहाँ पर एक तालाब है, यहाँ पर तालाब में मच्छी हैं, मच्छ तालाब के आजू बाजू क्या है, वृक्ष हैं। यहाँ पर चारों पॉइंट दिए गए हैं, आप इनको देख लीजिएगा। ये और आपके पॉइंट दिए गए हैं, आप इन्हें भी देख लीजिएगा। अब हम लोग यहाँ पर जो आपको वर्कशीट दी गई है उस वर्कशीट के आधार पर इनको हल करते हैं। और वर्कशीट क्या है देखिए प्रिय बच्चों, अगर आपको लेसन कोई भी समझना हो तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में लेसन भी हम लोग समझाते हैं। आप हमारे लेसन के मतलब कि जो भी लेसन समझना हो वह प्लेलिस्ट में जाके उस लेसन को समझ भी सकते हैं, अर्थात आपका पूरा कोर्स आप पढ़ सकते हैं।
यहाँ पर देखिए गतिविधि एवं अभ्यास कार्य दिया गया है। अधोलिखित पद सहायेन चित्रम दृष्ट्वा पंचवाक्यानि संस्कृत लिखत, मतलब कि इन पांच शब्दों का प्रयोग करके हमें संस्कृत में पांच वाक्य बनाना इस चित्र को देखते हुए। तो यहाँ पर क्या क्या दिए गए हैं हमें, यहाँ पर दिया गया है बालक, हमें क्या दिया गया है, बालक दिया गया है। यहाँ पर हमें क्या दी गई है, नदी दी गई है। यहाँ पर तरती दिया गया है, प्रयत्न दिया गया है और हमें दिया गया है वृक्ष। इस प्रकार से आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पर ध्यान दें आप, तो यहाँ पर ध्यान देने पे आपको दिखेगा एक वृक्ष है जहाँ पर एक बालक नदी में तैर रहा है और वृक्ष के आजू बाजू क्या है, पेड़ लगे हुए हैं। ठीक है, तो देखिए चित्रः एका नदी अस्ति, खालिस्तान दिया गया था, तो हमने यहाँ पर देखिए खालिस्तान में क्या भर दिया, नदी भर गया। क्यों? क्योंकि चित्र में हमें एक नदी दिख रही है या नदी है। नदा अंत एक बालका तरती, नदी के अंदर में एक बालक तैर रहा है। बालका नदिया तरती, बालक नदी में तैरता है। बालक प्रयत्न पूर्वक नदी पारम करोति, बालक प्रयत्न से नदी पार करता है। और नदी परितः वृक्षा संति, और नदी के चारों ओर क्या है, वृक्ष लगे हुए हैं। दिख रहा है आपको, ये वृक्ष लगे हुए हैं। ठीक है, अगला तो करें, अगला फिर से आपको एक डायग्राम दिया गया है बच्चों, और उस डायग्राम में आपको फिर से एक ब-, अ, मतलब कि जानकारी दी गई है, उस जानकारी को फिर से भरना है। तो यहाँ पर देखेंगे आप लोग, अधोलिखित पद सहायेन चित्रम दृष्ट्वा पंचवाक्यानि संस्कृत लिखत। जंतुशाला, सिंह, जना, बालका, मृग, मकरः, चटकः। इनसे संबंधित यहाँ पर सभी चीज़ें दिख रही हैं। हिरण दिख रहे हैं, कौवा दिख रहे हैं, तोते दिख रहे हैं, आपको पेड़ दिख रहे हैं, ब, ब, सब व्यक्ति दिख रहे हैं, मछली दिख रही है, मगरमच्छ दिख रहे हैं। सबको देखते हुए यहाँ पर एक पांच वाक्य बनाने बोला था। देखिए हमने बनाया चित्र एकः जंतुशाला अस्ति, चित्र में एक जंतुशाला है। जंतुशाला अनेक जना सन्ति, जंतुशाला में अनेक व्यक्ति हैं। अस्मिन् चित्रे बालकाः बालिकाः सन्ति, इस चित्र में बालिका भी हैं। तत्र अहम सिंह मृग मकरः चटका च अपश्यत, हमने वहाँ पर सिंह को देखा, मगर को देखा, वहाँ पर हमने ढेर सारे जो जो दिख रहे हैं आपको, कौवा दिखा, वहाँ पर हिरण दिखी, सबको आपने क्या करा, देखा है। सिंह ऊंचे गरजती, जो सिंह है वो बहुत ऊंचे स्वर में गरज चिल्लाता है या गरजता है। ठीक है, अब यहाँ पर अगला देखेंगे, सौरुचि विषयो ऊपरी पांच वाक्य वाक्यानि लिखत। अपने रुचि के अनुसार कोई भी पांच वाक्य लिखना है आपको, आपकी जो भी मन में रुचि है ना, जैसे मान लीजिए आपको अगर पाठशाला के बारे में रुचि तो आप पाठशाला के बारे में लिखिए, अगर आपको पुस्तक के बारे में कोई रुचि तो पुस्तक के बारे में लिखिए, अगर आपको कोई खेल के बारे में कोई रुचि है तो उस खेल के बारे में लिखिए। मतलब जहां आपकी रुचि अधिक है उस क्षेत्र को लिखिए। तो यहाँ हमने देखिए आपके सामने उद्यानम, मतलब कि उद्यान के बारे में हमने लिखा है, राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कोई भी, ठीक है, गार्डन जिसको कहते हैं इंग्लिश में, उसके बारे में देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, उद्यानम अत्यंतम रमणीयम भवति। उद्यानम ऐसे होते हैं जो मन को बहुत ही भाते हैं, रमणीय होते हैं। उद्याने वृक्षारोहन्ति, उद्यान में वृक्ष को लगाते हैं। बालकः उद्याने क्रीडन्ति, बालिक बालक जो भी हैं या बालकः जो जितने भी बच्चे हैं वह सब क्या करते हैं, उद्यान में खेलते हैं। जनः उद्याने भ्रमणार्थम गच्छति, जितने भी लोग हैं कभी-कभी देखा होगा आपने, वो उद्यान में भ्रमण के लिए आते हैं। काय के लिए आते हैं? भ्रमण के लिए आते हैं। और वृक्षा पुष्पे शोभन्ते, वृक्ष में पुष्प शोभते हैं। जब आपने देखा होगा गार्डन में जाते हो तो वहाँ पर हरे भरे फूल आपको नजर आते होंगे और वो फूल इतने अच्छे लगते हैं कि मन मोह लेते हैं आप लोगों का, बहुत ही आनंददायक रहता है, वहाँ की वायु शुद्ध रहती है। जैसे हमने अभी ऊपर पढ़ा था कि गाय की, सॉरी, गाँव की जो वायु है बहुत ही शुद्ध रहती है ना। अब यहाँ पर देखिए, एक कृष्ण वर्ण, यहाँ पर सही जोड़ी बनाने बोल रहा है, युग मेलनम कृत्वा वाक्यानां निर्माणम करोत। तो यहाँ पर हमें मिलाते जाना और वाक्य का निर्माण करना। एक कृष्ण वर्ण काक आसीत, काका बहु, अब दूसरे क्या जाएगा, पिपासित आसीत, जो कौवे थे वो बहुत कैसे थे, प्यासे थे। काका एव घटम अपश्यत, का कौवे ने एक घटे को देखा। घटे न्यूनम जलासीत, घड़े में बहुत ही कम जल था। काका अचिंत्यत, काका बहुत चिंत, मतलब कौवा बहुत चिंतित था, कथम जल पीबेत, कि कैसे वो जल पिएगा। काकस मस्तिष्के एक उपाय आगता, और कौवे के मन में एक मस्तिष्क में एक उपाय आ गया, एक सुझाव आ गया, जिस कारण उसने क्या करा, वहां से पानी को आसानी से पी लिया। ठीक है, इस प्रकार से इस प्रश्न का भी उत्तर हो गया है। आप इस प्रश्न को भी कर लीजिएगा। दूसरा है युगमेलनम वाला था, हमने युगमेलनम वाला देखिए बहुत अच्छे तरीके से कर लिया है। अब आगे चलें बच्चों, अब आगे देखिए यहाँ पर युगमेलनम कर्ता क्रिया संबंध संबंध। अब यहाँ पर युगमेलन करना है अपने को कर्ता और क्रिया के द्वारा। जैसे अहम, अहम मतलब मैं, लेखम लिखामी, मैं एक पत्र लिखता हूँ या एक लेख लिखता हूँ। वयम श्लोकः वदामः, अहम आवाम वयम, आपने पढ़ा होगा विभक्ति अहम आवाम वयम, तो यहाँ पर अहम आवाम वयम, अहम मतलब एक, फिर वहां पर वयम दिया है, वयम मतलब कि बहुत सारे, अहम आवाम, आवाम मतलब क्या होता है, दो व्यक्तियों के बीच की बात होती है, और वयम मतलब बहुत सारे, बहुवचन, एक वचन द्विवचन बहुवचन, आपने पढ़ा है ना, एक वचन तो अहम क्या है, एक वचन है। फिर आवा अहम आवाम आ जाता, क्या आ जाता, आवाम आ जाता, तो आवाम क्या हो जाता, ये हमारा द्विवचन हो जाता। और यहाँ वयम आया, वयम क्या है, बहुवचन है। तो श्लोकः वदामः, मैं बहुत सारे श्लोक बोलता हूँ या बहुत से लोग बहुत सारे श्लोक बोलते हैं। सीता सभागारे नृत्यंती, सीता जो है सभा में नाचती है। त्वम किम लिखसी, तुम क्या लिखते हो। अश्वः घोड़ा राजपथे धावंती, राज्यपथ में दौड़ते हैं। युवम हसत, तुम हंसते हो, तुम क्या करते हो, हंसते हो। इस प्रकार से तीसरे प्रश्न का भी उत्तर मुझे उम्मीद है आपको समझ भी आया होगा और बहुत अच्छे समझ लिया होगा। प्रिय बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो तो कृपया अगर प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो आपको आसानी से मिल सकें और जो भी कोर्स मैं आपको कराता हूँ डेली, उस कोर्सों का भी आप रिवीजन अच्छे से कर सकें। ठीक है प्रिय बच्चों, तो अगला प्रश्न देखें।
अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे आप लोग। पद्यताम तालिकायाः सहायतया संस्कृत भाषायां शुद्ध वाक्य रचनां कुरुत। यहाँ पर तालिका में आपको ढेर सारे संस्कृत के शब्द दिख रहे हैं। अब इन संस्कृत के शब्दों में से आपको कोई भी वाक्य का निर्माण करना है, कोई भी शुद्ध वाक्य का, तो यहाँ से आपको जो मन करता है वह उठा लीजिए और उनसे शब्दों का निर्माण कीजिए, वाक्यों का निर्माण कीजिए। जैसे हम बोले, एक कोई भी बोले तो जैसे यहाँ पर मान लो अहम विद्यालयम, अब अहम विद्यालयम क्या जाएगा, गच्छन्ति, मैं विद्यालय जाता हूँ। इस प्रकार से आप वाक्यों का निर्माण कर लीजिएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर लिख लीजिएगा अहम विद्यालयम गच्छन्ति। इस प्रकार से आपको और मन में कुछ आ रहा है तो लिख सकते हैं, जैसे बालकः, बालकः के साथ हम क्या बना सकते हैं, बालकः नगरम, बालकः नगरम, यहाँ पर आप गच्छन्ति, बालक नगर को जाते हैं, ऐसा बना सकते हैं आप। फिर लिख सकते हैं बालकः, बालकः के साथ क्रीडन्ति, बालक बालक खेलते हैं। इस प्रकार से भी आप जो मन में आ रहा है आपके, जो वाक्य शुद्ध होना चाहिए, लेकिन वहां पर आपको विभक्ति, लकार, ए वचन, क्रियापद सबका ध्यान रखते हुए आपको वाक्य का निर्माण करना है, ठीक है। तो प्रिय बच्चों, मुझे उम्मीद है आपको ये वर्कशीट समझ आ गई होगी। ये वर्कशीट हमारी थी एक सौ उनचालीस पेज से लेकर एक सौ तिरालीस पेज तक की, कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जना ग्राम ग्रामात नगरम गच्छन्ति, इस प्रकार से वाक्य आप निर्माण कर लीजिएगा जितने भी आपको लगते हैं। मुझे लगता है पूरी पूरी आपको ये वर्कशीट समझ आ गई है। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा, कमेंट में आपको उत्तर मिल जाएगा। तो ठीक है प्रिय बच्चों, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Thank you for watching student.